हेलो फ्रेंड्स आज की हमारी रेसिपी है इमली की खट्टी मिठी गोली जिनका हम आज घर पर बनाएंगे बहुत इजी तरीके से चलिए शुरू करते है अपर रेसिपी गोली बनाने के लिए यहां मैंने लिया है आधा कप जैकरी पाउडर गुड़ को हमें ग्राइंडर मे अग Ages इसलिए पाउडर डिया यहां आपर इम्ली ली हैं। इम्ली के हमें सीट्स निकालकर उसको भी ग्राइनर में डालकर उसको ग्राइंड कर लाना है यह इत को करब कर लेना है उसके बार हम उसके अंदर अपनी जैगरी पाउडर गुड़ को एड़ कर देंगे और इसके अंदर हम 2-3 टेविल स्पून पाने कर देंगे और उसको तो हमें अच्छे से विक्स कर लेना है, हमें ये process slow flame पर ही कर दी है, जिससे हमारा गुड जल लाजाए और हमें अपने गुड को अच्छे से मैल्ट कर लेना है यहां विस साई को अपर इसको चलातर हुए हमें न होग को बैल्ट कर लेना है जब lin अच्छे से बैट हो जाएगा तब मुझे कर देंके हमारी यह पूरी प्रोसेस भी कर दी है अब मैंन गीली कर्टिरी चलाते हुए गोड़ के अधर अच्छे से विक्स कर ले रहा है बहुत ही अच्छे से अब है गोड़ और इबली को एक साथ अच्छे से चलाते हुए विक्स कर रहा है अभी हमारा गोड़ और इबली काफी अच्छे से मिक्स हो चुका है अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं अब हम इसके अंदर कुछ पाउडर राट करेंगे मैंने यहां एक चुथाई चंबच राट चिली पाउडर एक चंबच जीरा पाउडर भूड़ा हुआ और एक चंबच काला डबक इन सब को हम इबली के साथ अच्छे से पेक्स कर लाएना है अब हम इस पेस्ट को खुछ दे ठंडा होने के लिए रख देंगे उसके बाद हम अपनी गोलियां बनाना शुरू करेंगे अब हम अपने हाथों को ओईल से या बटर से ग्रीस कर लेंगे उसके बाद हम छोटा छोटा पॉर्शन लेकर हमें गोलियों का शेप दे दाना है इसका साइज हम छोटा या बड़ा अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं उसके बाद हम इसको पाउडर्ड शुगर में डस्ट कर देते हैं मैंने यहां शुगर को पाउडर बना लिया है ग्राइडर में डालकर देखिए हमारी खट्टी मिठी इमली की गोली बनकर बिलकुल अब यह पास इमली और गोड है घर पर अवेलेबिल तो हम इसको फटाफट मांच मिनट के अंदर बनाकर रेडी कर सकते हैं बहुत इजीली बन जाती है अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजिएगा और बैल आइकन को प्रेस कर दिजिएगा जिसे हमारे आने वाली वीडियो सो नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे कि बदेगा जहीं कार दो सब्सक्राइब कर दो कार दो अव्सक्राइब जते हैं